पराठे हम इंडियंस की जान होती है और अगर वो हेल्दी हो तो बस मज़ा ही आ जाता है। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मेरी किचन से स्पेशल सोया कीमा पराठास। स्वागत है आपका मेरी किचन में, जहाँ खाना प्यार से बनता है, और मैं हूँ आपकी दोस्त रूपम सेतिया। हमारे यहाँ पराठे किसी टाइम भी खा सकते हैं, चाहे breakfast हो, लंच या डिनर। और मुझे अपनी रेसिपीज़ में ट्विस्ट डालने में बहुत ही मज़ा आता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है एक बहुत ही ट्विस्टेड paratha, जो है Soya Keemaparatha. इसकी स्पेशलिटी है कि इसके अंदर है प्रोटीन्स soya chunks की फॉर्म में और गुड फैट है घी के फॉर्म में। एंड बिलीव मी, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप इसे अपनी फैमिली के लिए बनाएं तो वो बहुत ही खुशी से इसको खाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। डो बनाने के लिए हमें चाहिए आटा, तेल और नमक। और इसकी फिलिंग बनाने के लिए हमें चाहिए soya ग्रैन्यूल्स, बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च, अदरक, जीरा, Anardana पाउडर, Jeera powder, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, घी और हरा धनिया। तो आइए सबसे पहले डो प्रिपेयर करते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है आटा। यह है दो कटोरी आटा। इसे मैं अपने बोल में डाल दूंगी। साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें नमक। मैंने लिया है आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा ऑयल, और अब इसको मिक्स कर लेंगे। एक बारी ऑयल और नमक आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसके बाद हम पानी डाल के इसका डो बनाएंगे। सो ये हमारा डो प्रिपेयर हो गया है। अब हम दस से पंद्रह मिनट इसको कवर करके छोड़ देंगे। भाई हमें तो खाने हैं बाज़ार जैसे पराठे, तो बाज़ार जैसे पराठों की ट्रिक ये है कि soya जो हमने लेना है वो लेना है बिल्कुल ही ऐसे चूरा। तो soya के बड़े वाले नगेट्स भी आते हैं और चूरा भी बहुत इजीली मिल जाता है, बट अगर आपके पास ये अवेलेबिलिटी नहीं है, इन which case आप बड़े वाले नगेट्स को लें और उसे मिक्सी में ग्राइंड कर लें। अगर वो भी पॉसिबल नहीं है तो आप बड़े वाले नगेट्स को बॉईल कर लें, उसको पानी से ड्रेन करके ड्राई करके और फिर उसका चूरा कर लें। बट ये पराठे बनेंगे बेस्ट तभी जब हम इसको चूरे के फॉर्म में यूज़ करेंगे। अब हम इन soya ग्रैन्यूल्स को बॉईल करेंगे। मैंने यहाँ पे ली है एक बड़ी कटोरी which is approximately hundred grams of soya granules. इनको मैं हॉट वाटर में डाल दूँगी और अब मैं इनको अंदाज़न पाँच से दस मिनट तक उबाल लूँगी।
ये सोया ग्रैन्यूल सॉफ्ट हो चुके हैं। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसमें जितना भी एक्सेस वाटर है इसको निकाल के और एक बार इसको साफ पानी से रिंस करके छान लूँगी। अब हमने इसे रिंस कर लिया है और इसका सारा एक्सेस वाटर हमको ऐसे प्रेस करके निकाल लेना है। अगर इसमें पानी रह गया तो परांठे फट सकते हैं। ये गैस पे जाएगा तो भी सूख जाएगा, लेकिन हम जितना एक्सेस वाटर अच्छे से निकाल सकते हैं तो हम इसी स्टेज पे इसको निकाल लेंगे। इस आटे को रेस्ट करते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। आइए अब इसे भी देख लेते हैं। आटा बहुत सॉफ्ट है और बिल्कुल रेडी है। हम बस इसको थोड़ा सा और प्रेस करके रेडी कर लेंगे। सो ऑल सेट। अब हम फिलिंग बनाएंगे। अब मैं डालूंगी इसमें ऑयल। सबसे पहले मैं डालूंगी इसमें जीरा और इसके थोड़ा सा ही स्प्लटर होने के बाद मैं डाल दूंगी इसमें एक चम्मच अदरक। इस अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया था। साथ ही मैं डाल दूंगी मैं इसमें दो हरी मिर्च। इसको मैंने रफली चॉप किया था और इन सबको मिक्स कर लेंगे। कुछ सेकंड्स के लिए इन्हें भूनेंगे और साथ ही में डाल देंगे प्याज। तो ये मैंने एक प्याज बारीक काट लिया था। हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो पे रखेंगे और इन प्याज को भून लेंगे। हमारे प्याज पिंक हो चुके हैं और अब इस स्टेज पे मैं डाल दूंगी इसके अंदर मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच Kashmiri Red chilli powder. किसी भी ड्राई सब्जी में Coriander powder का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो चम्मच सूखा धनिया, डेढ़ चम्मच पिसा हुआ अनारदाना, एक चम्मच Jeera powder, एक चम्मच नमक और एक चम्मच गरम मसाला। इन सबको मिक्स करेंगे। क्योंकि ये फिलिंग हमें ड्राई रखनी है तो हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। हम इसमें तुरंत इसी स्टेज पे ऐड कर देंगे हमारे सोया ग्रैन्यूल्स जो हमने बॉईल करके और पानी निकाल के रखे थे, और इनको मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि नीचे मसाले लग रहे हैं तो आप गैस की फ्लेम को ऑफ करें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। ये सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मैं वापस से गैस की फ्लेम ऑन करूंगी और इसको सिम पे करके, बिल्कुल लो फ्लेम पे करके दो से तीन मिनट तक भूनूंगी, ताकि अगर थोड़ा सा भी इसके अंदर एक्सेस वाटर है तो वो सारा सूख जाएगा।
तो अब ये अच्छे से ड्राई हो चुका है, सारे मसाले इसके अंदर बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छी खुशबू दे रहा है। इस स्टेज पे मैं गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और वापस से मेरा इंग्रेडिएंट जिसके बगैर मेरी कोई recipe पूरी नहीं हो सकती वो है Fresh Coriander. इसे मैं इसके ऊपर डाल के और सारा मिक्स कर दूंगी। मैं इसे थोड़ी देर तक रूम टेम्परेचर पे आने के लिए छोड़ दूंगी और उसके बाद हम परांठे रोल करेंगे। हमारा आटा भी हो चुका है और फिलिंग भी बन चुकी है। तो आइए अब हम परांठे बनाते हैं। हम परांठे के लिए जो लोई बनाएंगे वो नॉर्मल रोटी से थोड़ी सी बड़ी होगी। नेक्स्ट मैं लगाऊंगी इस पर थोड़ा सा सूखा आटा और इसके साइड्स को मैं ऐसे गोल घुमाते घुमाते प्रेस करूंगी। नेक्स्ट मैं अपने हाथ से इसके अंदर ऐसे एक राउंड शेप बनाऊंगी जिसके अंदर हम अपनी फिलिंग डालने वाले हैं। और बस एक बार ये हमारी पकड़ में आ जाए, इसके अंदर अब हम अपनी फिलिंग डाल देंगे। अब मैं इसमें भर रही हूँ फिलिंग। अब फिलिंग को भी मैं प्रेस कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से, जब आप paratha खाएं तो आपके मुंह में बढ़िया से इसका टेस्ट आना चाहिए। तो इसको मैं प्रेस कर रही हूँ ताकि अच्छे से फिलिंग इसके अंदर जाए। मैंने इसमें अंदाज़न चार चम्मच फिलिंग डाली है। और बस अब मैं इसको रख के अपने हाथों से प्रेस करते हुए इसे ये ऐसे जॉइन करूँगी। जैसे जैसे आप आगे बढ़ें आप इस थंब से इसको दबाते जाएं अंदर। ये हमने इसको क्लोज कर दिया है, ये हर तरफ से सील हो चुका है। और बस जितना एक्सेस आटा है इसे मैं निकाल लूँगी और इसे हम दबा के प्रेस करके हाथ में ऐसे गोल गोल घुमाएंगे। आपकी हर तरफ से फिलिंग जो है वो सील हो गई है। और क्योंकि हमने उसे थंब से बहुत अच्छे से प्रेस किया था तो हमारी बहुत अच्छे से फिलिंग इसके अंदर जा चुकी है। इसको वापस से सूखे आटे पे लगाएंगे और इसको बहुत ही हल्के हाथ से हम बेलना शुरू करेंगे। इनकी साइड्स को भी पतला कर लेंगे ताकि साइड्स भी इसकी मोटी ना रहें। और हमारा paratha सिकने के लिए बिल्कुल रेडी है। आइए अब अब इसे सेक लेते हैं। तवा गरम है और अब इस गरम तवे पे मैं इस पराठे को सेकने के लिए रखूँगी। थोड़ा सा देसी घी और मैं इसे पलट दूँगी।
इसको साइड्स से प्रेस करेंगे ताकि हमारी साइड्स भी कच्ची ना रहे। यूजुअली paratha सेंटर से पक जाता है और साइड्स हमेशा कच्ची रह जाती हैं। और मैं इसको पलट दूंगी। तो इसको मैंने साइड से प्रेस किया है और हमारा यमी paratha बिल्कुल रेडी है। और मैं इसे एक प्लेट पे निकाल लूँगी। आइए अब मैं आपको एक डिफरेंट तरीके से paratha फिल करना बताती हूँ। ये बहुत ही सिंपल तरीका है। तो अगर आपसे पहले वाला तरीका आपको अगर मुश्किल लगता है कि हाथ से आप नहीं रोल कर पा रहे हैं, तो इस तरीके से आप अच्छे से रोल कर पाएंगे। इस मेथड में इंस्टेड कि हम हाथ से इसको प्रेस करें, हम इसको अपने रोलिंग पिन से, बेलन से ही इसको प्रेस करेंगे। और इसी तरीके से बस इसको ऐसे लेके अब हम इसमें फिलिंग भर देंगे और इसको हम हर तरफ से ऐसे पकड़ के सिंपली क्लोज कर देंगे। और जितना भी आपको एक्सेस आटा ऊपर आता है इसको निकाल दें और इसे भी क्लोज करके प्रेस कर लें। बस इसको भी वापस से सूखे आटे में लगाएंगे और बहुत ही हल्के हाथ से हम इसे प्रेस करेंगे और गोल घुमाते घुमाते इसे भी बेल लेंगे। इन पराठों में ध्यान रखें कि जो साइड्स है ना वो बहुत मोटी नहीं होनी चाहिए। हमें स्पेशली साइड्स को प्रेस करना है। होता यह है कि फिलिंग हम बीच में ऐसे प्रेस करके सारी फिलिंग साइड्स में आ जाती है तो साइड्स मोटी रह जाती हैं। तो हम ऐसे प्रेस करके सारी साइड्स को भी इवनली पतला कर लें। अब आइए इसे भी सेक लेते हैं। थोड़ा सा घी और मैं इसे पलट दूंगी। थोड़ा सा घी इस साइड पे भी और साइड्स को प्रेस करेंगे ताकि हमारा paratha साइड से भी अच्छे से सिके। और मैं इसको पलट दूंगी। ये paratha सिक के बिल्कुल तैयार है, इसे मैं निकाल लूँगी। ये देखिए इसके अंदर कितनी सुंदर फिलिंग आई है और कितनी इवनली इसकी फिलिंग स्प्रेड हुई है। आ गया ना आपके भी मुंह में पानी। पर ट्राई करने से पहले मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको ये कैसी लगी और अगर आप आगे भी कोई रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताइए। मैं जल्द ही मिलती हूँ आपसे अपनी नई recipe के साथ। Till then stay safe, stay healthy.